Hey guys, once again welcome back to my channel. So guys, अगर आप चाहते हो आपकी स्किन बिल्कुल ग्लोइंग हो, शाइनिंग वाली हो, मुलायम हो और एक भी दाग धब्बा आपकी स्किन पर ना हो, पिगमेंटेशन ना हो, तो इस वीडियो में आपको एक पील ऑफ मास्क बताने वाली हूँ जो कि आपकी सभी प्रॉब्लम्स से आपको छुटकारा दिलाएगा। लेकिन उसके लिए आपको वीडियो को पूरा ज़रूर देखना होगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ, ताकि मैं जब भी न्यू वीडियो अपलोड करूं आपको तुरंत से नोटिफिकेशन मिल जाए। सो ये फेस मास्क जो है इसे आप वीक में दो बार लगा सकते हो। इसका आपके फेस पर कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है क्योंकि ये बिल्कुल नेचुरल है और सभी सामान आपको आपकी किचन में ही मिल जाएगा। सिर्फ आपको इसे यूज़ करना है। यूज़ किस तरीके से करना है तो फर्स्ट आपको चाहिएगा यहाँ पर एक चम्मच टमाटर का रस। टमाटर का रस हमारी स्किन का टोन अप करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। इसके अंदर antibacterial, anti fungal, anti ageing ऐसी बहुत सारी प्रॉपर्टी होती हैं जो कि आपकी स्किन से दाग धब्बे, कील मुहासे या फिर पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम से आपको छुटकारा दिलाती है। स्किन पर टमाटर जो होता है एक शाइनिंग लेकर आता है, एक नेचुरल ग्लो आपकी स्किन पर लेकर आता है टमाटर। और टमाटर के अंदर जो विटामिन सी होता है वो आपकी स्किन को एक बहुत ही खूबसूरत सा लुक देता है। इसके बाद हमें यहाँ पर चाहिएगा नींबू। नींबू भी करीब हमें वन स्पून ही लेना है। लेमन हमारी स्किन को स्पॉट फ्री बनाने में बहुत हेल्प करता है और लेमन जो होता है एक नेचुरल ब्लीच का काम करता है। इसके बाद यहाँ पर मैं वन स्पून ले लूँगी, देखिए कोको पाउडर, कॉफ़ी पाउडर भी आप ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर कोको पाउडर लिया है तो वन स्पून ही मैंने इसका लिया है। अब हमें इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसको मिक्स करने के बाद जो इसमें हमें ऐड करना है एक चम्मच, वो है जेलेटिन पाउडर। अगर आपके पास जेलेटिन पाउडर नहीं है तो आप यहाँ पर गोल्डन पील ऑफ मास्क भी ले सकते हो। तो मेरे पास गोल्डन पील ऑफ मास्क है तो मैं देखिए इसी का यूज़ करने वाली हूँ। जेलेटिन पाउडर जो होता है उसमें बहुत सारी गुड थिंकिंग होती है जो कि हमारी स्किन से एक्स्ट्रा जो हेयर होते हैं उन्हें रिमूव करने में काम आता है। और जो हमने इसमें गोल्डन पील ऑफ मास्क लिया है इसके अंदर पहले से ही ढेर सारी गुड क्वालिटी हैं जो कि स्किन को का कलर फेयर करती हैं और जो एक्स्ट्रा हेयर होते हैं उन्हें रिमूव करते हैं। आपकी स्किन को ग्लोइंग करने में, पिगमेंटेशन को रिमूव करने में और स्किन टोन को अप करने में बहुत ज़्यादा आपको हेल्प मिलेगी। इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। बिल्कुल इसमें जो लेमन के जो बीज होते हैं वो नहीं रहने चाहिए। अगर आप चाहें तो उसको छान भी सकते हो।
अच्छे से बिल्कुल मिक्स करने के बाद हमें इसे अपवर्ड डायरेक्शन में अपने पूरे फेस पर बहुत ही अच्छे से लगा लेना है। एक अच्छी सी मोटी सी लेयर आपको बनाकर फेस पर रख लेनी है। बिल्कुल अपवर्ड डायरेक्शन में लगाइए जिससे कि कहीं पर मोटा पतला ना रहे। आप चाहे तो फिंगर से भी लगा सकते हो या फिर किसी ब्रश की हेल्प से भी लगा सकते हो। इसे लगाने के बाद आपको सिर्फ एक बार लगाने के बाद ही आपको आपका चेहरा बिल्कुल फ्रेश दिखाई देगा, स्किन आपकी बिल्कुल ग्लो करेगी और बहुत ही ज़्यादा आपका कलर भी धीरे-धीरे काफ़ी हद तक आपका कलर फेयर होने लगेगा। तो देखिए मैंने पू-, पूरे फेस पर अच्छे से इसको लगा लिया है और कम से कम इसे 20 से 25 मिनट तक आपको अपने फेस पर रखना है। 25 मिनट के बाद ये थोड़ा-थोड़ा आपको लगेगा कि सूख चुका है। आप फैन के नीचे भी सुखा सकते हो या फिर ऐसे ही नेचुरल भी आप इसको सुखा सकते हो। तो आपको इसे देखना है जिस जगह से ये सूखा हुआ है धीरे-धीरे ऊपर की साइड आपको इसे खींचना है। अपने फेस पर एक हाथ से इसको खींचिए और दूसरे हाथ से अपने फे-, फेस पर आप रख सकते हैं दूसरे हाथ को। इससे क्या होगा कि ये ब्लड सर्कुलेशन बहुत तेज़ होता है जो कि स्किन के दाग धब्बों को, एक्स्ट्रा हेयर को रिमूव करने में और जो डर्ट होती है उससे पोल्यूशन होता है उसे रिमूव करने में बहुत हेल्प करता है। तो ये एक मास्क होता है जो कि आपकी स्किन को ग्लोइंग करता है और बहुत ही ज़्यादा पिगमेंटेशन वगैरह सबको रिमूव करने में हेल्प करता है। तो पूरे फेस से हमें इसे बिल्कुल अच्छे से उतार लेना है। अगर आपका मास्क गीला रहेगा तो इतने अच्छे से नहीं उतरेगा। इसे आपको बहुत ही अच्छे से ड्राई करना है तब ये अच्छे से उतर पाएगा। इसे लगाने के ढेर सारे फ़ायदे हैं। आपकी स्किन का कलर भी फेयर होता है, स्किन आपकी ग्लोइंग करती है, बच्चों की तरह बिल्कुल मुलायम शाइनिंग होती है स्किन। और सबसे अच्छी बात है कि जो छोटे-छोटे हेयर होते हैं, एक्स्ट्रा हेयर होते हैं हमारे फेस पर, उन्हें भी ये रिमूव करता है। और इसका जो हमने कॉफ़ी पाउडर इसके अंदर ऐड किया है उसका सभी को पता है कि कॉफ़ी पाउडर हमारी स्किन का कलर फेयर करने में कितना अच्छा गुड थिंग है। तो आप इसको अच्छे से लगाकर 20 से 25 मिनट बाद आपको इसे उतार लेना है और इसे आपको ठंडे पानी से वॉश बिल्कुल भी नहीं करना है तुरंत। अब करना क्या है, आपको गुलाब जल लेना है। तो मैंने देखिए अपने पूरे फेस से इसे बहुत ही अच्छे से रिमूव कर दिया है। अभी हमें एक कॉटन लेनी है और गुलाब जल लेना है। इसे कॉटन में डीप करके पूरे फेस पर डैप डैप करके अच्छे से आपको गुलाब जल लगा लेना है और ऐसे मतलब रगड़ना बिल्कुल भी नहीं है फेस को, डैप डैप करके लगाइए अच्छे से ताकि आपके ये पूरे फेस पर गुलाब जल अच्छे से टिक जाए। गुलाब जल हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। ये स्किन को टाइट करता है, बहुत जल्दी से बूढ़ा नहीं होने देता है, स्किन को झुर्रियाँ नहीं आने देता है गुलाब जल। इसलिए आपको गुलाब जल को पूरे फेस पर अच्छे से लगा कर कम से कम 10 से 15 मिनट ऐसे ही रख देना है। उसके बाद गुलाब जल आपकी स्किन में अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाएगा। तो आपको या तो कोई मॉइस्चराइज़र लेना है या फिर एलोवेरा जेल लेना है और पूरे फेस पर अच्छे से मसाज कर लेनी है अपवर्ड डायरेक्शन में, इस तरीके से जैसे मैं आपको करते दिख रही हूँ। तो पूरे फेस पर अच्छे से लगा लीजिए और कम से कम तीन से चार घंटे तक अपने फेस पर कोई पानी आपको नहीं लगाना है। इसे लगाने के बाद आप एक बार में ही बहुत ही अच्छा फ्रेश फील करोगे। आप इसे वीक में दो बार अपने फेस पर लगा सकते हो। सो गाइस, इस वीडियो में इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो।